गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम अपनी हिंदी व्याकरण की पुस्तक से दूसरा पाठ वर्ण और वर्णमाला अध्ययन करेंगे। वर्ण, वर्णमाला। ध्वनियाँ ही वर्ण कहलाती हैं। इनके और टुकड़े नहीं किए जा सकते। वर्ण दो प्रकार के होते हैं, स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण। हिंदी में कुल स्वर वर्ण ग्यारह होते हैं। अंग अनुस्वार है और अह विसर्ग है। व्यंजन वर्ण हिंदी में पैंतीस व्यंजन वर्ण होते हैं। ड और ढ को भी अब व्यंजन में सम्मिलित कर लिया गया है। छ, त्र, ज्ञ और री संयुक्त वर्ण कहलाते हैं। बच्चों, यह है स्वर वर्ण। स्वर वर्ण को आप भी मेरे साथ बोलकर एक बार फिर दोहराइए। अ, आ, इ, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ, अंग, अह। अंग अनुस्वार है और अह विसर्ग है। व्यंजन वर्ण। व्यंजन वर्ण को भी आप मेरे साथ बोलकर दोहराइए। क, ख, ग, घ, अंग, च, छ, ज, झ, ञ, ट, ठ, ड, ढ, ण, त, थ, द, ध, न, प, फ, ब, भ, म, य, र, ल, व, श, श, स, ह। ये ड और ढ का ही विकसित रूप है। इनकी गिनती अब व्यंजन में होने लगी है। उसके बाद है संयुक्त वर्ण। छ, त्र, ज्ञ और री, ये है संयुक्त वर्ण।
उसके बाद हम स्वरों की मात्राएँ पढ़ेंगे। बच्चों, यहाँ पर स्वर लिखे हुए हैं, उसके बाद मात्राएँ लिखी गई हैं, फिर उसके बाद है मात्रा वाले शब्द। सबसे पहले अ। आ की कोई मात्रा नहीं होती है। यह व्यंजन वर्ण के प्रत्येक वर्ण में ध्वनि के रूप में उपस्थित हैं। जैसे का का में का बोलने पर अंत में आ की ध्वनि सुनाई देती है। ल ल बोलने में आ की ध्वनि अंत में सुनाई देती है। अब हम यहाँ पर बिना मात्रा वाले शब्द जोड़कर पढ़ेंगे। क, ल, कल, च, ल, चल, ब, ल, बल। उसके बाद है आ आ की मात्रा। का का पर आ की मात्रा का, ल, काल। च च पर आ की मात्रा च, ल, चाल। ढ ढ पर आ की मात्रा ढा, ल, ढाल। उसके बाद है छोटी ई की मात्रा। ख ख पर छोटी ई की मात्रा खी, ल, खिल। मा मा पर छोटी ई की मात्रा मी, ल, मिल। उसके बाद है ह ह पर छोटी ई की मात्रा ही, ल, हिल। फिर है बड़ी ई की मात्रा। माँ माँ पर बड़ी ई की मात्रा मी, ना, मीन। बा बा पर बड़ी ई की मात्रा बी, ना, बीन। The the पर बड़ी ई की मात्रा दी, ना, दीन। उसके बाद है छोटी ऊ की मात्रा। क क पर छोटी ऊ की मात्रा कु, छ, कुछ। प प पर छोटी ऊ की मात्रा पु, ल, पुल।
ब बा पर छोटी ऊ की मात्रा बु, न, बुन। उसके बाद है बड़ी ऊ की मात्रा। भा भा पर बड़ी ऊ की मात्रा भू, ल, भूल। फ फा पर बड़ी ऊ की मात्रा फू, ल, फूल। श श पर बड़ी ऊ की मात्रा शू, ल, शूल। उसके बाद है री की मात्रा। क का पर री की मात्रा क्री, पा पा पर आ की मात्रा कृपा। व व पर री की मात्रा व्री, था था पर आ की मात्रा वृथा। का का पर री की मात्रा श, कृष। उसके बाद है ए की मात्रा। का का पर ए की मात्रा के, ला ला पर आ की मात्रा ला, केला। मा मा पर ए की मात्रा में, ला ला पर आ की मात्रा ला, मेला। च चा पर ए की मात्रा चे, ल ला पर आ की मात्रा चेला। उसके बाद है ए की मात्रा। क का पर ए की मात्रा कै, स स पर आ की मात्रा सा, कैसा। प पा पर ए की मात्रा पै, सा सा पर आ की मात्रा सा, पैसा। व व पर ए की मात्रा वै, सा सा पर आ की मात्रा सा, वैसा। उसके बाद है ओ की मात्रा। च चा पर ओ की मात्रा चो, र, चोर। मा मा पर ओ की मात्रा मो, र, मोर। श श पर ओ की मात्रा शो, र, शोर। उसके बाद है औ की मात्रा। क क पर औ की मात्रा कौ, न, कौन। मा मा पर औ की मात्रा न, मौन। च च पर औ की मात्रा चौ, क, चौका। उसके बाद है अंक की मात्रा।
आ पर अंग की मात्रा ग, अंग। पा पर अंग की मात्रा पंग, ख, पंखा। श श पर अंग की मात्रा ख, शंख। उसके बाद है अह की मात्रा प्रा प्रा पर आ की मात्रा प्रा, ता ता पर अह की मात्रा प्रातः। आ, ता ता पर अह की मात्रा अतः। फिर है पा पा पर छोटी ऊ की मात्रा पु, न ना पर अह की मात्रा पुनः। बच्चों, अब हम पुस्तक के अभ्यास कार्य भी करेंगे। पहला अभ्यास कार्य है सही विकल्प चुने। पहला, वर्ण कितने प्रकार के होते हैं? यहाँ पर विकल्प दिए हुए हैं, इनमें से हमको सही विकल्प चुनना है। पहला है एक, दूसरा है दो, तीसरा है तीन और चौथा है चार। तो यहाँ पर सही विकल्प है वर्ण दो प्रकार के होते हैं। यहाँ पर मैंने टिक लगाकर आपको बता दिया है, आप भी अपने पुस्तक में सही का निशान लगाएंगे। दूसरा अभ्यास है, हिंदी में कुल कितने स्वर माने जाते हैं? पहला विकल्प है नौ, दूसरा विकल्प है दस और तीसरा विकल्प है ग्यारह और चौथा विकल्प है पंद्रह। तो इनमें से हमको सही विकल्प चुनना है और सही विकल्प है ग्यारह। आपको ग्यारह पर सही का निशान लगाना है। तीसरा वाला है, अंग और अह क्या है? स्वर, पहला विकल्प है स्वर और दूसरा विकल्प है व्यंजन, तीसरा विकल्प है क और ख दोनों और चौथा विकल्प है कुछ नहीं। तो अंग और अह क्या है? स्वर है। तो आपको पहले विकल्प पे सही का निशान लगाना है। फिर अब हम चौथा वाला देखेंगे, हिंदी में कितने व्यंजन हैं? पहला विकल्प है पच्चीस, दूसरा है सैंतीस, तीसरा है तीस और चौथा है पैंतीस। तो इनमें से सही विकल्प है घ वाला पैंतीस। तो आपको इस पर सही का निशान लगाना है। उसके बाद दूसरा अभ्यास कार्य हम देखेंगे, आओ करें।
नीचे एक टोकरी में सारे वर्ण मिल गए हैं। उन्हें अलग-अलग टोकरी में रखो। बच्चों, आपको इस टोकरी में स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण दोनों ही मिला करके दिए गए हैं, जिनमें से एक टोकरी में आपको स्वर वर्ण छांटना, छांट कर लिखना है और दूसरे वाले टोकरी में व्यंजन वर्ण छांट कर लिखना है, जैसे मैंने यहाँ पर आपको लिख करके बता दिया है। फिर तीसरा अभ्यास कार्य है, आओ मिलकर गिने। बच्चों, यहाँ पर गमले में पत-, पत्तियाँ हैं और उन पत्तियों में स्वर लिखे हुए हैं, जिनको हमें गिनना है और गिन करके गमले के ऊपर उनकी संख्या लिखनी है। तो स्वर वर्ण कितने होते हैं? ग्यारह। तो हम गमले में ग्यारह लिखेंगे। और व्यंजन वर्ण कितने होते हैं? पैंतीस। तो हम पैंतीस गमले के ऊपर लिखेंगे। आज के लिए बस इतना ही। Thank.